मेरे प्यारे देश वाक्षियों, इसी महने खेल जगत से भारत के लिए कई बड़ी खुश खबरी आई हैं। भारत की टीम ने पहली बाग विमेंस जुनियर एशिया कब जीत कर तिरंगे की शान बढ़ाई है। इसी महने हमारी मैंस होकी टीम ने भी जुनियर एशिया कब जीता है। इसके साथ हम इस टूर्णामेंट के इतिहात में सबसे अधीक जीत दरजे करना वाले टीम भी बन गए हैं। जुनियर सुटिंग वर्लकप उसमें भी हमारी जुनियर टीम ने भी कवाल कर दिया। भारती एशिया टीम ने इस टूर्णामेंट में पहला स्थान हासिल किया है। इस टूर्णामेंट में कुल जितने गोल्ड मेडल्स थे उसमें से 20 परसंट अखेले भारत देखाते माये हैं। इसी जून में एशियन अंडर 20 अथलेटिक चेंपिनसिप भी हुई। इसमें भारत पदक तारिका में 45 देशों में टॉप तीन में रहा। साथियों, पहले एक समय होता था जब हमें अंतराष्ट्री आयोजनों के बारे में पता तो चलता था, लेकिन उसमें अक्सर भारत का कहीं कोई नाम नहीं होता था। जैकर आज मैं केवल पिछले कुछ सफता के सफलताओं का जिक्र कर रहा हूँ, तो भी लिस्ट इतनी लंबी हो जाती है। यही हमारे युवाओं की असली ताकत है। ऐसे कितने ही खेल और प्रतियोगीता हैं, जहां आज भारत पहली बार अपनी मवजूद्गी दर्ज करवा रहा है। भी दर्ज की हैं। मैं देश के इन सभी अतलेट्स, उनके पैरेट्स और कोचीश, सब को उनके प्रयासों के लिए बहुत बदाई देता हूं। साथियों, इंटरनेशनल आयोजनों में देश की सभरता के पीछे, राष्ट्रियस तर पर हमारे खेलाडियों की कड़ी महनत होती है। आदेश के अलग-लग राज्यों में एक नए उत्सा के साथ खेलों के आयोजन होते हैं। इन से खेलाडियों को खेलने, जीतने और हार से सिखने का मौका मिलता है। जैसे अभी उत्तरपदेश में खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन हुआ। इसमें युवाओं में खुब उत्सा और जोस देखने को मिला। इन खेलों में हमारी युवाओं ने 11 रिकॉर्ड तोड़े हैं। इन खेलों में पंजाब उनिवर्सिटी, अमरिच सर की गुरु नानक देव उनिवर्सिटी और करनाटका की जैन उनिवर्सिटी मेडल टैली में पहले स्तीन सानों पर रही हैं। साथियों ऐसे टूर्नामेंट्स का एक बड़ा पहलू यह भी होता है कि इन से युवाओं खेलाडियों की कई इंस्पारिंग स्टोरिज भी सामने आती हैं। खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स में रोविंग स्पर्धा में असम की कॉटन उनिवर्सिटी के अन्यतम राजकुमार ऐसे पहले दिव्यांग खेलाडी बने जिनों ने इसमें हिस्सा लिया। बरकत्तुला उनिवर्सिटी की नीधी पवईया घुटने में गंभीर चोट के बावजूद शौट पूट में गोल्ड मेडल जीतने में काम्यार रही। सावित रिबाई फूले पूने उनिवर्सिटी के सुभम भंडारे को एंकल इंजरी के चलते। पिछले सार बेंगलूरू में निराशा हाट लगी थी। लेकिन इस बार वे स्टैपल चेस के गोल्ड मेडलिस्ट बने हैं। बर्दवान उनिवर्सिटी की सरस्विती कुंडू अपनी कबडी टीम की कैप्टेन है। वे कई मुश्किलों को पार कर यहां तक पहुंची है। बहतरीन प्रदर्शन करने वाले बहुत सारे एक्टलेट्स को टॉप्स किम से भी बहुत मदद मिल रही है। हमारे खिलाडी जितना खेलेंगे उतना ही खेलेंगे।